Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं dermatology का लास्ट लेक्चर, है ना। इससे पहले हम दो लेक्चर कवर कर चुके हैं, जिसके अंदर क्या था हमारे पास, सोरियासिस और स्कैबिस, eczema. आज हम पढ़ेंगे eczema, ठीक है ना। तो eczema क्या होता है, ये भी एक तरह का स्किन इन्फेक्शन है, बट यहां पर अगर हम बात करें, हमारे पास जो कॉज होती है वो ऑलमोस्ट अननोन रहती हैं, पता नहीं चलता किस वजह से हो रही चीजें। <coughs> सॉरी, तो डेफिनेशन की बात करें तो, तो यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग eczema. देखो तीनों को जब पढ़ना, कंपैरेटिव पढ़ना, क्योंकि दिक्कत आ सकती है, सब एक जैसे लग, लग सकते हैं तुमको, यार सारे तो एक जैसे लग रही हैं, लेकिन जब गौर से देखो ना, इसकी पहचान डॉक्टर को बहुत अच्छे से होती है, पैटर्न होता है इनका एक, ठीक है ना। तो कह रहा ग्रुप ऑफ कंडीशन, एक ग्रुप ऑफ कंडीशंस है in which the skin becomes inflamed. Skin कैसी हो जाएगी, इन्फ्लेम्ड हो जाएगी, सूजन सी आ जाएगी, लालपन आ जाएगा। फॉर्म्स ब्लिस्टर, ब्लिस्टर मतलब आ, दाने पर दाने से पड़ जाएंगे पस वाले, एंड बिकम क्रस्टी। क्रस्टी कैसे होती है, हार्ड टाइप की हो जाएगी, देख सकते हो ना, थोड़ी सी हार्ड हार्ड टाइप की हो रही है क्रस्टी, जैसे अपना अर्थ क्रस्ट होता है। थिक मोटी हो जाएगी और स्केली पपड़ी से उतरेगी। Eczema causes burning and itching, है ना, जलन होती है, खुजली होती है, and may occur over a long period of time, ठीक है ना, लंबे समय तक रहती है। <coughs> Sorry, atopic dermatitis is the most common type of eczema. Atopic, atopic मतलब हो गया रीजन हमको नहीं पता होते हैं किन वजह से होगी, क्यों। अभी देखो यहाँ पे तुम लोगों को समझ में आएगा क्यों रीजन नहीं पता है, एटियोलॉजी से पता चल जाएगा। एटियोलॉजी देखो क्या है, तमाम चीजें हैं जिनसे eczema हो जाता है, जिससे इन्फेक्शन हो जाएगा। क्या क्या है देखो जरा, ठीक है। साबुन है, कई बार डॉक्टर मना करता है कि भाई साबुन इस्तेमाल मत करो। डिटर्जेंट्स है, डिसइंफेक्टेंट है, contact with juices from fresh fruits, meats, vegetables, chemical fumes on the jobs, job कोई काम कर रहे हो वहां पे कोई फ्यूम्स आती हैं, मतलब कहां से हो जाएगा पता नहीं है। House dust mite, pets, pollen, molds, dandruff, allergens है, इनसे भी हो जाता है। कुछ माइक्रोब्स हैं, certain bacteria like staphylococcus aureus, virus है, कुछ फंजाई है, कुछ अदर है। हॉट एंड कोल्ड टेम्परेचर, ठंडा गर्म हो जाता है उससे हो जाता है, ठीक है। Heat, humidity, perspiration from exercising, जो एक्सरसाइज करते हैं उसके बाद क्या होती है, जब पसीना उड़ता है हमारा। कुछ फूड है, स्ट्रेस है और कुछ हार्मोन्स है। तो <coughs> हमारे पास यहाँ पे कई सारे कारण है, कई बार कारण पता नहीं चलते क्यों हो रहे हैं ये, ठीक है। तो एटियोलॉजी क्या है, इसलिए इसे एटॉपिक बोल दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो तमाम इसकी एटियोलॉजी है। और बात करें पैथोजेनेसिस की, तो देखो पैथोजेनेसिस बड़ी कॉमन है। यहां पर हमारा पैथोजेनेसिस में क्या होता है, हमारा इम्यून सिस्टम काम करता है। इम्यून सिस्टम की वजह से नहीं हो रही है पैथोजेनेसिस, मतलब ये ग्रो कैसे कर रही है, क्यों लालपन, क्यों खुजली से आ रही है, लालपन आया ही क्यों है। लालपन आने की वजह होती है ये, इस्नोफिल्स, ये आ करके वहां पर ना हम लोग खुजा दे रहे हैं। तो देखो होता क्या है, पहले इसको समझ ले। ये क्या है, टीएसएलपी। टीएसएलपी होता क्या है समझ ले, ये ऊपर की स्किन है, ठीक है, इसको समझो पैथोजेनेसिस कैसे क्रिएट हो रही है। खुजली होएगी, सबसे पहले क्या होती है, खुजली हो जाती है, किसी, किसी ना किसी वजह से खुजली हो जाएगी, डिटर्जेंट या किसी वजह से खुजली होगी, हमने खुजा दिया, खुजाने से क्या रिलीज हुआ, टीएसएलपी। अच्छा, टीएसएलपी खुजाने से बहुत तेज खुजा देते हैं तो टीएसएलपी रिलीज होता है। अब होगा क्या, टीएसएलपी क्या है, thymic stromal lymphoprotein is an epithelial derived cytokine. Cytokine मैंने बताया सबके सब क्या इम्यून रिस्पॉन्स देने वाले हमारे पास क्या सेल्स होते हैं, केमिकल्स होते हैं। TSLP is released by primary epithelial cells, जो एपिथेलियल सेल्स होते हैं उनके द्वारा ये रिलीज किया जाता है in response to certain microbial product, physical injury, कोई चोट लग जाए या इंफ्लेमेटरी साइटोकाइन। तो कोई रीजन हो सकता है यहाँ पे साबुन वाबुन से लगा हो, घर्षण लग गया, कोई चीज हो गई हो, तो टीएसएलपी क्या होता है, रिलीज हो जाता है। ये क्या करेगा, सेंसरी न्यूरॉन फाइबर इनको जाकर के सिग्नल देगा खुजली का कि यहाँ पे कोई दिक्कत हुई है, तो इचिंग वाले फिर डॉर्सल रूट ऑफ गैंग्लिया से दिमाग पे जाते हैं, दिमाग यहाँ पे कहता है खुजली हो रही खुजाओ, और खुजाते हैं हम लोग। अब टीएसएलपी साथ साथ में एक काम और करता है, एक तो ये हो गया साधारण, ये काम ना होता, केवल यही चेन चलती तो दो चार बार खुजली होती, खत्म हो जाता मामला। लेकिन हुआ क्या, T H two helper cell two ये रिलीज, अ, बनना स्टार्ट होते हैं, या फिर यूं कह लो अपना काम करना स्टार्ट करते हैं, और ये रिलीज करते हैं इंटरल्यूकिन फाइव और थर्टीन। इंटरल्यूकिन फाइव और थर्टीन क्या किसको प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं, इस्नोफिल्स को। इस्नोफिल्स जैसी बढ़ेंगे ये डर्मिस में चले जाते हैं ऊपर, और जहां जहां इस्नोफिल्स जैसे जैसे बढ़ता है, लालपन जो हाथ की कंडीशन देख रहे थे, फिर वो कंडीशन क्रिएट हो जाती है। तो देखो यहाँ पर सबके फंक्शन, फंक्शन लिखे हैं मैंने, क्योंकि थोड़ा सा यहाँ पर क्या है स्किन का आ गया है और चीजें थोड़ी सी अलग हो गई हैं। तो टी एच टू क्या है, T H two cells are involve in type two immune response, ठीक है ना। इन ये सेल हमारे यहाँ पर क्या हुआ, रिलीज हुए, टी एस, टीएसएलपी ने इनको भी क्या कर दिया, एक्टिवेट कर दिया। तो ये हमारा इम्यून रिस्पॉन्स, खुजली हो रही है तो ये क्या इम्यून रिस्पॉन्स देने के लिए कि भाई कोई प्रॉब्लम हो गई है, हम जाते हैं देखते हैं क्या दिक्कत है। ये कैसे देखेंगे, which are important for eradication, हटाने के लिए extra cellular parasite and bacterial infection, ये इनको हटाएंगे। अभी खुद जाके नहीं हटाएंगे, ये क्या रिलीज करवाते हैं, I L five और I L thirteen. ये बदले में क्या करेंगे, इस्नोफिल को बना देंगे। तो eosinophils are the type of disease fighting white blood cells. फिर ये फाइनली क्या करेंगे, इस्नोफिल को जब बना दिया है यानी कि एक्टिवेट कर दिया है, तो ये डिजीज फाइटिंग सेल्स होते हैं। This condition most often indicate a parasitic infection, allergic reactions और कैंसर। तो इस्नोफिल्स, ये जो व्हाइट ब्लड सेल्स, एक टाइप के व्हाइट ब्लड सेल्स होते हैं जो फाइट कर रहे हैं, ये कहां कहां है, खासकर एलर्जिक रिएक्शन। तो कहीं ना कहीं हम देख सकते हैं खुजली कहीं ना कहीं एलर्जी की ही वजह से हो रही है हमको।
ठीक है, तो ये आ गया यहाँ पर फिर और ये अच्छा इस्नोफिल आ गया है, फिर वो और इरिटेशन होती है और खुजली होती है, हम और स्क्रैच करते हैं, फिर ये साइकिल चलती रहती है, ये बनते रहते हैं, और जब तक ये बनने बंद नहीं होंगे इधर पे, यहाँ खुजली होती रहेगी, फिर लालपन सब होता रहता है, बढ़ता रहता है। तो ये एक अननोन खुजली क्यों हो गई, किस वजह से हो गई, ठंडे गर्म से हो गई, किसकी, वो पता नहीं चलता कई बार। ये साइकिल चलती रहती है, हम खुजाते रहते हैं, तो फिर धीरे धीरे ना पूरी बॉडी इस्नोफिल जहां जहां पूरी इकट्ठे होते रहेंगे वहां वहां पे पूरी बॉडी में ये धीरे धीरे फैलता रहता है। तो यही eczema है, ठीक है। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की बात करें तो यहाँ पर क्या क्या देखें, खुजली देखने को मिलेगी, फैमिली हिस्ट्री हो सकती है, ठीक है, excoriation of the skin, skin का उतरना हो सकता है, dryness of the skin, skin रूखी हो गई हो। इसीलिए कहा जाता है बेटा अगर स्किन की ये एक चीज ध्यान रखो, स्किन की बीमारियों से बचना चाहते हो तो सबके लिए, फॉर मेल एंड फीमेल सबके लिए, ठीक है ना। कुछ लोग कहते हैं कि हम क्रीम नहीं लगाते, क्रीम मत लगाओ, ऑयल लगाओ, कुछ भी करो, कोई एक ऐसा प्रोडक्ट इस्तेमाल करो कि ये सर्दियां हैं गर्मियां हैं, स्किन आपकी सूखे नहीं। नहाने के बाद अक्सर सूख जाती है ना, थोड़ा सा हम लोग, अच्छा गर्मियों में तो क्या पसीना वसीना तुरंत आ जाता है, लेकिन नहाने के बाद सर्दियों में खासकर या गर्मियों में स्किन पे कोई चीज लगा लो चिकनी सी, कोल्ड क्रीम सर्दियों में काम आती है, कोई भी चीज जो तुमको सूट करती हो या जो तुमको अच्छी लगती हो, पूरी स्किन पर आपका ऑयल लगना चाहिए। देखा होगा तुम लोगों ने, गांव के लोग एक काम करते हैं, है ना, नहाते हैं, नहाने के बाद सरसों का तेल लेके पूरे शरीर पे लगा लेते हैं और फिर पानी डाल लेते हैं। हम लोग उन्हें कहते हैं गौए हैं, गौए नहीं बेटा, वो स्किन का चिकना होना जरूरी होता है, अदरवाइज रैशेस पड़ेंगे, स्किन फटेगी और वहीं से प्रॉब्लम्स स्टार्ट होती हैं, ठीक है। इक्थियोसिस है, रिकरेंट कंजक्टिवाइटिस है, अपना जो आंख में लालपन आ जाता है, ठीक है। नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट क्या है, यहाँ पे मैंने वही बताया, हम मॉइस्चराइजर इस्तेमाल करेंगे, नहाएंगे proper, treatment maintenance, moisturiser should be applied soon after bathing, नहाने के बाद तुरंत मॉइस्चराइजर लगा लेंगे। Limited use of non soap cleanser, जो नॉन सोप क्लींजर है उनका लिमिटेड यूज करेंगे। वेट रैप थेरेपी, जहां जहां पर हो जाता है वहां पे ऐसे लपेट करके ना उसको नम रखा जाता है। तो wet wrap therapy with और विदाउट टॉपिकल कॉर्टिकोस्टेरॉइड, मतलब हम उस वहां पर स्टेरॉइड वाली क्रीम लगा करके उसे लपेट के रख सकते हैं ताकि वो जगह ठीक हो, या बिना उसके भी हम गीला रख सकते हैं, उसे नम रख सकते हैं। Decrease disease severity and water loss during flares. Flares मतलब क्या होगा, जो जलन पैदा होती है, अचानक से खुजली पैदा होती है, ठीक है ना, तो वो नम रहेगी जगह, जितना नम रहेगी उतनी ही खुजली हमको वहां पर फिर कम होती है। तो ये नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट हो गए। फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट की बात करें तो वही है medicated product applied to the skin. Medicated product में क्या कौन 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 आ गए, टैक्रोलेमिस आ गए, पीमो पाइमक्रोलाइमस, ये दो मेडिकेटेड प्रोडक्ट है जो हम स्किन पे लगा सकते हैं। दवाइयों की बात करें तो साइक्लोस्पोरिन है, मीथोट्रीजेट है, प्रेडनिसोलोन है, ये स्टेरॉइड है अपने पास, ठीक है ना, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं, वही दवाइयां हैं सेम। बायोलॉजिक्स है ना, ड्यूपिल्यूमैब और ट्रेलोकिन्यूमैब। तो देखो पिल्स, मेडिकेटेड और ये बायोलॉजिक ऑलमोस्ट सेम है जो हमने पहले पढ़ रखी है, अगर गौर से देखोगे तो, तो वही दवाइयां यहां लिख सकते हो। तो ये कंपैरेटिव है ना, हम एक ही चीज तो पढ़ रहे हैं dermatology, तो हो सकता है दवाइयां भी सेम हो, तो ये चीज थोड़ा कंपैरेटिव, मेन चीज जो अलग होती है वो होगी पैथोजेनेसिस, बाकी चीजें काफी हद तक सेम सेम मिल जाती है। तो कंपैरेटिव पढ़ो किसी चीज के अंदर के टॉपिक को, तो वो क्या है हमको हमारी पढ़ाई आसान कर देता है। हम लोग कंपैरेटिव पढ़ते हैं तो एक ही चीज को हम तीन चार जगह लिख सकते हैं, उसका फायदा होता है, ठीक है ना। और ये अपना छोटू सा लेक्चर और ये अपना चैप्टर, ठीक है ना, dermatology खत्म हो जाता है, ठीक है ना। करना क्या है बेटा सबको पता है, ये नंबर है मेरा, कोई प्रॉब्लम आती है तो कॉल करें, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, पीडीएफ डाउनलोड करें आराम से, खूब इस्तेमाल करें उसका। बाद बाकी ये ऐप है, ऐप की हेल्प लेना चाहते हो तो उसकी हेल्प लेने के लिए हाँ थोड़ा सा आपको प्राइस देना पड़ेगा, ग्यारह सौ रुपये रखा हुआ इसका प्राइस, ठीक है ना, इसकी हेल्प ले सकते हो। बाद बाकी कोई भी दिक्कत आती है बेझिझक मुझे कॉल करें, मेरी कॉल नहीं लगती है तो एक दो घंटा वेट कर ले, हो सकता है मैं कहीं बिजी हूं इसकी वजह से फोन नहीं लग रहा है या स्विच ऑफ हो सकता है, ठीक है ना। बस एक चीज याद रखना है, पढ़ते जाना है और रिवीजन करते जाना है। All the best.